नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा टाटा पावर के स्टॉक के ऊपर। कभी कभार तो दिल करता है इस स्टॉक के ऊपर कभी बात ही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि पिछले 11 से 12 महीने के अंदर इस स्टॉक ने जितना दुखी करा है, I think PSU bank भी नहीं कर रही अब तो, अब तो पीएसयू बैंक भी चल गई, पर ये स्टॉक है चलने का नाम नहीं ले रहा। लेकिन हकीकत और सच्चाई कुछ और है। अगर आप एक साल का व्यू ना रखें, दो साल कर दें तो शायद इससे अच्छा पैसा नहीं बना आपका। दो साल में स्टॉक ने आपको डबल करके दे दिया है आपका पैसा, जिसमें मार्केट कितनी वॉलेटाइल हो गई है। मार्केट आपको बेशक लाइफ टाइम हाई पे दिख रही है, लेकिन स्टॉक्स लाइफ टाइम हाई पे नहीं है। स्टॉक्स में आपको मुझे पता है पोर्टफोलियो डेफिनेटली लाल निशान में होगी अगर आपने बनाई है पोर्टफोलियो पांच सात महीने पहले तो। हाँ, अगर आपने रिसेंटली बनाई तो शायद आप हरे निशान में हो, बट ओवरऑल जहां तक है लास्ट हाई टू इस हाई देखें तो मार्केट ने आपको स्टॉक्स में रिटर्न नहीं दिया है। बेशक इंडेक्स लेवल पे एक बार आपको निफ्टी ने लाइफ हाई दिखा दिया है, क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप में वो अट्रैक्शन आया ही नहीं है। अब टाटा पावर की बात करें तो कल ही मैंने इस स्टॉक पे वीडियो बनाई थी, 228 पे था, 235 तक के लेवल्स देख रहा था भाई मैं तो, और आगे स्टॉक तो नीचे आज मार्केट हल्का सा क्या गिरा, स्टॉक की बैंड बज गई। हालांकि देखा जाए तो ये दो तीन रुपए ही गिरा है, 224 का स्टॉप लॉस था वो हालांकि ट्रिगर नहीं हुआ है, बट दो सौ पच्चीस पॉइंट पिचासी दो रुपए नीचे है स्टॉप लॉस। ओवरऑल देखा जाए तो ये स्टॉक एक ऐसी रेंज में फंस के रह गया है कि जहां पे ट्रेड करना बहुत मुश्किल हो गया है। ये दो तरीके से लोगों को दुखी कर रहा है, पहला तो पेशेंस टेस्ट करता है और दूसरा बढ़ता ही नहीं है। अगर आप धैर्य के साथ रुक भी जाओ, बाजार में सारे स्टॉक ऊपर जा रहे हैं लेकिन आपका शेयर वहीं का वहीं पड़ा है, तो ये अलग लेवल का फ्रस्ट्रेशन हो जाता है। बट पैसा वही बना पाता है जो ये सब चीजें सहता है और रुकता है। आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा, आईटीसी 200 से 220 की रेंज में करीब करीब 6 से 8-9 महीने गुजारे थे स्टॉक ने, और 205 रुपए पे दबा के आपसे खरीदने को कहा था। ठीक है, मैंने कहा था भाई ये स्टॉक लेके छोड़ दो, आज नहीं कल नहीं बढ़ेगा, सारे एनालिस्ट बुलिश हैं, स्टॉक बुलिश है, कंपनी बढ़िया है, सब कुछ अच्छा है, स्टॉक का प्राइस खराब है, बस अच्छी डिविडेंड यील्ड तो मिल ही रही है, चुपचाप बैठे रहो। किसको पता था अगले एक साल में आईटीसी डबल हो जाएगा सीधे। अभी 200 वाला 220 वाला देखो 350 हो गया, तो निकल गया ना। सेम ये भी होगा, बट आपका पेशेंस टेस्ट हो रहा है। मैं आपसे अब इस स्टॉक को लेकर ना एक चीज बोलूंगा, ट्रेडिंग का व्यू तो मैंने कल भी आपसे कहा था कि 235 242 आएगा, लेकिन उसके लिए हो सकता है पूरा महीना लग जाए, क्योंकि स्टॉक इतना स्लो मूवर है। मैं आपको क्या बता रहा हूं, पिछले एक महीने में स्टॉक में हायर हाइस का फॉर्मेशन दिख रहा है चार्ट पे। एक महीने में नहीं, लगभग लगभग मैं आपको बताऊं ट्वेंटी सेकेंड नवंबर से हायर हाइस का फॉर्मेशन है, और उसके बाद स्टॉक ने 2.7% का रिटर्न दिया, यानी कि 3% के भी पूरे रिटर्न नहीं है। और 22 और आज 7 तारीख है, तो ये 15-20 ट्रेडिंग सेशन में सात पर, दो परसेंट के रिटर्न्स।
तो ये इस स्टॉक की हालत है, यानी इतने हाई लेवल पे कंसोलिडेट करता है, इतना हाई लेवल का पेशेंस टेस्ट करता है, जो मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा, बहुत ज्यादा आपको दुखी करने वाली बात है। अभी मैं आपसे यही कहूंगा, अगर आपके पास है पोजीशन तो क्या करें, बने रहना चाहिए। स्टॉक देखिए बेशक पेशेंस टेस्ट कर रहा है, बट आपका पैसा बर्बाद भी नहीं होने दे रहा अगर आप दूसरी तरीके से देखें तो। मुझे पता है लोग ना नेगेटिव चीजें सोच नहीं पाते हैं, सिर्फ ये देखते हैं यार मेरा पैसा नहीं बन रहा, पैसा नहीं बन रहा। आपका पैसा जा भी नहीं रहा है। मार्केट पंद्रह हजार होके दोबारा अठारह चार सौ हो गई, लेकिन ये स्टॉक आपको दो सौ के नीचे जाता नहीं दिखा। एक दिन के लिए गया था one ninety two, next day two hundred के ऊपर आ गया था। तो कहना मैं ये चाहता हूं कि आपका पैसा यहां सेफ भी है। स्टॉक में एक ही चीज देखनी है, वो है दो सौ का लेवल। जब तक दो सौ के ऊपर है, पॉजिटिव है, बने रहो, टेंशन फ्री रहो। देखो मैंने भी बताई जो चीजें जो मैंने आपके साथ शेयर करी, हर बंदे को वही चीजें प्रॉब्लम कर रही होंगी। आपका पैसा खराब तो नहीं कर रहा ना स्टॉक, ऐसा तो नहीं है यार दो सौ बीस पे लिया आपने एक सौ अस्सी पे आके खड़ा हो गया, सब लोग फंसे पड़े हैं। नहीं, फंसे हुए हैं टाइम की वजह से, फंसे हुए हैं टाइम की वजह से कि यार टाइम जा रहा है, मार्केट ऊपर आई है, स्टॉक नहीं बढ़ रहा, गिर भी तो नहीं रहा। बट हम लोग मार्केट में इसलिए नहीं आए कि हमारा पैसा वहीं का वहीं रहे, हम बनाने आए हैं, ठीक है। मूवमेंट चाहिए हमें, हमें कुछ ना कुछ चाहिए उसमें, तभी हमें मजा आता है, अदरवाइज वहीं का वहीं पड़ा रहे, क्यों बे-, बेच बाच के छोड़ देंगे, नक्की करो। लेकिन मैं आपसे अभी भी कह रहा हूं, इस स्टॉक में समय दो आप। सेकंड थिंग, ट्रेडिंग व्यू है तो अभी भी हायर हाइस का फॉर्मेशन तो मुझे दिख रहा है स्टॉक पे टू ट्वेंटी फोर, अभी भी मैं आपसे वही स्टॉप लॉस कह के रोकने को कहूंगा। दो रुपये रह गया है मात्र, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ पैंतीस और दो सौ बयालीस रुपए कहीं ना कहीं आपके लिए स्क्रीन पे आते हुए दिख सकते हैं। बट समय मुझे नहीं पता कितना लगेगा, एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीने नहीं गया तो डेढ़ रुपए ठीक है, अभी डेढ़ रुपए एसएल हो जाएगा तो कट गई पोजीशन। चार कितना एसएल दिया हमने, चार रुपए का तो कुल एसएल था हमारा, दो सौ अट्ठाईस पे खरीद के दो सौ चौबीस, तो ठीक है, बट मेरे हिसाब से रुकना चाहिए। तो ये मेरा इस समय टाटा पावर के ऊपर व्यू है। अच्छा, फंडामेंटली बात करें तो स्टॉक भाई सत्तर बहत्तर हजार करोड़ का मार्केट कैप रखती है, पिचहत्तर हजार करोड़ का केपेक्स प्लान है। तो ऐसा नहीं है कि कंपनी का ग्रोथ स्टोरी नहीं आएगी, ईवी प्ले है, बेस्ट ईवी भी कहा जा रहा था स्टॉक को, अब नहीं चल रहा तो खराब हो गया। सबको स्टॉक की प्राइस से ही अट्रैक्शन होती है, यानी प्राइस परफॉर्म कर रहा है तो बेस्ट हो जाएगा, अदरवाइज नहीं। मुझे अच्छे से याद है जब ये स्टॉक भाग रहा था ना पिछले साल, तो चार सौ रुपये हो जाएगा दो हज़ार बाईस में। अब दो हज़ार बाईस में कोई पूछ नहीं रहा है इस स्टॉक को, ये हाल हो गया है। तो बने रहिए, भरोसा रखिए। ये मेरी वीडियो टाटा पावर के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.